जय माता दी दोस्तों, pujashakti में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अब आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारी वेबसाइट www.pujashakti.com पर। साथ ही साथ आपकी tarot रीडिंग, हॉरोस्कोप, कुंडली के साथ साथ आप जो है आपके लिए ख़ास यंत्र भी बनवा सकते हैं। साथ ही साथ मंथली हमारी tarot prediction जो कि अब न्यूज़पेपर्स में भी आती है, उसे बिल्कुल भी पढ़ना ना भूलें, ताकि आपको जो है आपकी डेली लाइफ में क्या होने वाला है या मंथ में क्या होने वाला है आपको अच्छे से पता रहे। जय माता दी दोस्तों, pujashakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे, जैसे आप सभी जो हमारे साथ टिकटॉक पर जुड़े हैं उन्हें पता होगा कि किसान आंदोलन से जुड़ी हमने कई बातों को बताया था tarot के माध्यम से, और उनमें कुछ बातें ऐसी निकली थी कि यहाँ पर जो है 26 जनवरी तक के समय में जो आसपास का माहौल रहेगा वो थोड़ा ख़राब हो सकता है, दंगों की स्थिति भी बन सकती है, और वही कुछ जो है अभी हाल फिलहाल में देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद का क्या रहेगा, क्या मोदी जी जो हैं इनकी मांगों को मंजूर करेंगे या फिर आने वाले टाइम में इन्हें जो है अभी भी किसी आक्रोश का सामना करना पड़ेगा। तो देखिए, जैसे अगर हम tarot कार्ड्स को देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले इनका केतु का कार्ड निकला है, जो कि ये बताता है कि स्थिति जो है नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरीके से रहने वाली है। इसका मतलब ये रहेगा कि आने वाले समय में इन्हें जो है जितनी ज़्यादा सराहना आसपास की चीज़ों से मिल रही है, उससे ज़्यादा नेगेटिविटी इन सभी किसान भाई बहनों को देखने को मिलेगी। क्यों मिलेगी इसका भी कारण आपको आगे बताएंगे हम। और इसके बाद जो है अभी सरकार क्या सोच रही है, तो देखिए सरकार की तरफ से जो कार्ड निकला है वो दो कार्ड निकले हैं जो मंथन के कार्ड माने जाते हैं, यानी कि सरकार जो है अभी अपनी सभी चीज़ों पर मंथन कर रही है, परंतु ये जो मंथन है ये किसानों के पक्ष में नहीं है। कहीं ना कहीं अगर हम इस पूरे मामले को देखें तो सरकार जो है चाहती तो लाल किले के सामने जो है बहुत ज़्यादा पुलिस बल तैनात कर सकती थी, परंतु सरकार ने ऐसा नहीं किया। जो कि जैसे टिकटॉक पे जो मुझे फॉलो करते हैं उन्हें मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि सरकार इन मांगों, जो भी इनकी मांगे हैं, तीन मांगे जो इन्होंने मांगी हैं, सरकार उसमें 8-10 करेक्शन ज़रूर कर सकती है, समय आगे पीछे हो सकता है, परंतु ये तीनों कानून जो हैं वापस नहीं होंगे। सरकार अपने मामले में अड़िग है और ये जो चीज़ें हैं आपको आने वाले टाइम में भी देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पर ये जो मंथन हो रहा है, ये जो कार्ड है ये, ये बता रहा है कि सरकार अब जो भी लोग, जो देशद्रोही ताकतें सरकार को परेशान करने की कोशिश कर रही थी, उन सभी की ऐसी स्थिति सरकार बना देगी कि उनके लिए काफ़ी जो है कानून से बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। उनके लिए जो है कानून के बहुत बड़े मामले भी सामने आएंगे। हो सकता है कि उनमें से किसी पर जो है, किसी पर मैंने यहाँ पर 10 से 15 लोगों की स्थिति ऐसी होगी जिन्हें जो है रसुका के केस या देशद्रोह के केस में भी फंसाया जा सकता है, क्योंकि ये जो सभी लोग हैं ये कहीं ना कहीं जो हैं इन्होंने अपना आक्रोश जो दिखाया है वो देश के प्रति दिखाया है, कानून के प्रति नहीं दिखाया है। तो जो लोग देश के प्रति अपना गुस्सा दिखा रहे हैं उन सभी पर ये जो मामले हैं देखने को मिलेंगे। अब ये तो tarot के माध्यम से स्थिति हो गई, मोदी जी के लिए क्या है, आगे के सितारे क्या कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो मोदी जी के लिए जो सितारे हैं वो काफ़ी चीज़ों को संभालने वाले हैं, ग्रोथ वाले हैं। महीने भर में इसका असर देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो है उनके लिए काफ़ी चीज़ें अच्छी आती हुई दिखाई दे रही है। क्यों ऐसा हो रहा है कि जो सारा पक्ष है, जो सारी चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं मोदी जी के पक्ष में जा रही हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको थोड़ा पास में लेके चलूँ तो जो ये सारे ग्रह नक्षत्र हैं जब ये अपना कोई योग बनाते हैं तो समय समय पर भूकंप के मामले या फिर देशद्रोह के मामले, जैसे यूएसए की भी जो prediction थी वो हमारे टिकटॉक पे हमने हम पहले ही कर दी थी कि यूएसए में कहीं ना कहीं जो है देशद्रोह का मामला देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बात करेंगे कि ऐसा मामला क्यों हो रहा है, तो tarot के माध्यम से भी आपको यहाँ बताते चलते हैं कि जो टाइम निकला है वो 27 जनवरी 2021 के बाद से थोड़ा और हम अब आप बात करेंगे कुंडली के माध्यम से कि भारत की स्थिति या भारत की जो कुंडली है वो क्या हमें संकेत दे रही है।
तो चेंज हो।
तो देखिए भारत की कुंडली में जो इस समय आया है 2021 में, इस समय पर जो है राहु अपना असर दिखाएगा। क्यों? क्योंकि वो वृषभ राशि में है और रोहिणी नक्षत्र में भ्रमण कर रहा है। राहु जो है जब भी ऐसा कोई संयोग बनाता है तो ऐसी स्थितियां जो हैं देश में देखने को मिलती हैं। अगर हम बात करें तो हमने पहले ही आपको बता दिया था कि जो आने वाला समय है, क्योंकि सूर्य जो है काफ़ी प्रबल देगा सरकार को और सरकार जो है और अपना वर्चस्व लहराएगी। इसके कारण जो है सरकार सभी तरीके से अपनी विजय गाथा कहती चली जाएगी और आगे का जो समय है इस सरकार के लिए यानी बीजेपी सरकार के लिए और ज़्यादा विजयी होने वाला है। अब यहाँ पर इसके दो मुख्य कारण भी माने जा सकते हैं, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी की कुंडली में जो मंगल महादशा है वो अपना असर दिखाएगी। मंगल क्योंकि युद्ध, मंगल क्योंकि शौर्य के कारक माने जाते हैं, मंगल जो है विजय होने के लिए मंगल का उच्च होना बहुत ज़रूरी है। और आपने अगर गौर किया होगा तो नरेंद्र मोदी जी ने जब तक जितने भी भाषण दिए हैं, वो चाहे टीवी पर आकर दिए हो या कहीं पर भी उनके जितने भी कार्यक्रम होते थे उनमें जो है नौ का आंकड़ा आपको हमेशा देखने को मिला होगा। या तो टोटल नौ में बनता था या वो नौ मिनट के लिए आते थे, या जो उस समय का तारीखों का जो योग होता था 9 होता था, या उस समय पर मंगल अपनी स्थिति जो है ज़रूर दिखाता था। तो अब क्योंकि नरेंद्र मोदी जी की कुंडली में मंगल महादशा आ रही है जो कि उच्च की होकर आ रही है और यहाँ पर जो जन प्रतिनिधि अपना करते हुए वो दिखाएंगे, तो जहाँ तक अब हम बात करें, क्योंकि कुंडली भारत की बहुत अच्छी होने वाली है, परंतु यहाँ पर अभी भी जो है संकट आ सकते हैं, दंगों की स्थिति अभी नहीं सुधरी है क्योंकि देशद्रोही जो हैं वो अभी भी अपना असर दिखाएंगे। परंतु यहाँ पर अगर एक मैं पुराना मामला और आपको इसी कड़ी में जोड़ते लेकर चलूँ तो चाइना में आप सभी को पता होगा कि 1989 में एक सेम मामला उठा था। उस समय पर सेना बल काफ़ी प्रबल हुआ था और सेना बल के माध्यम से जो है जो लोग थे जो वहाँ पर दंगा कर रहे थे उन्हें जो है देशद्रोही भी करार दिया गया था। तो जो सेम चीज़ें हैं इस समय पर भी लोगों को देखने के मिलेगी। जैसे मैंने कहा 10 से 15 लोगों पर देशद्रोह के मामले ज़रूर चलेंगे और वो जो है, क्योंकि ये ऐसा मामला नहीं है जो एकदम से हुआ है, इसके पीछे उन्हीं के बीच में से जो जुड़े हुए लोग हैं उन्होंने ही उन्हें धोखा दिया है और यहाँ पर काफ़ी जो है धन का लेन देन भी दिखाई दिया है। तो अब बात बात करेंगे कि आने वाले समय में हमें कब तक राहत मिलेगी या भारतवासियों को कब तक जो है थोड़ी राहत की सांस मिलेगी।
तो अब हम करेंगे क्या आने।
तो क्या कहते हैं हमारे tarot और किस प्रकार से जो है सभी चीज़ें ठीक होती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। देखिए यहाँ पर बातचीत के काफ़ी मामले आएंगे क्योंकि बातचीत के कार्ड निकले हैं, ग्रोथ के कार्ड निकले हैं, परंतु नाइन्थ जो फरवरी रहेगा उसके बाद का समय जो रहेगा 18 मंथ का एक ऐसा टाइम पीरियड आएगा जब राहु अपना फिर से असर दिखाते हुए चलेंगे और वही जो है चंद्र राशि का फिर जो है फिर से देखने को मिलेगा। और क्योंकि राहु जो है कट्टर पंथ से जोड़कर देखा जाता है, कट्टरवादिता से जोड़कर देखा जाता है, तो 18 महीने का ये जो समय रहेगा ये काफ़ी लोगों पर परेशानी का कारण बन सकता है। अगर जो भी कोई <clears throat> यहाँ पर बात करेंगे, अगर अपने देश के साथ किसी भी प्रकार का देशद्रोह या किसी भी प्रकार की अराजकता फैलाने की कोशिश करेगा तो इन 18 महीनों में राहु जो है उन्हें उनका परिणाम ज़रूर देगा और यहाँ पर काफ़ी लोगों के लिए समय जो है भारी हो सकता है। जो अपने देश से प्रेम करते हैं, जो सदा ही अपने देश के लिए कुछ ना कुछ करना चाहते हैं, उनके लिए समय काफ़ी अच्छा होने वाला है। उनके लिए जो है राजयोग के भी मामले सामने आएंगे। तो आशा है आज का ये जो वीडियो है किसान आंदोलन पर, क्योंकि हमने टिकटॉक पर काफ़ी वीडियो इस बारे में बनाए थे, परंतु ये यूट्यूब पे हमारा पहला वीडियो है, तो आशा है ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।